सबसे ज़्यादा गरीब तो वो है जनाब, जिसकी खुशिया ही दूसरों की मर्जी पर निर्भर करती है किसी के लिए इतना भी मत गिरो कि जिस शक्स के लिए तुम गिरते हो, वो तुम्हें उठाने से ही मुकर जाए गरीब रहोगे तो कोई ध्यान नहीं देगा, महिनत करोगे तो सब हसेंगे, लेकिन जब तुम कामयाब हो जाओगे तो सब तुम पर जलेंगे अकेले रहने पर आप इतना दूखी नहीं होंगे, जितना आप एक गलत इंसान के साथ रहने से हो सकते हो गलत होकर खुद को सही साबित करना उतना मुश्किल नहीं होता, जितना की सही होकर खुद को सही साबित करना होता है किसी की आदत होना प्यार होने से ज़्यादा खतरनाक होता है जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे है वैसे वैसे कुछ लोग मेरे दिल से उतरते जा रहे है मुझे से जुड़ा हर वादा हर कसम तोड़ दी तुमने हम वफा आज भी करते हैं पर महोबत छोड़ दी हमने यदि किसी के पास रहना हो तो उससे थोड़ा दूर रहना चाहिए ठका हुआ हूँ थोड़ा जिन्दगी भी थोड़ी नाराज है पर कोई बात नहीं ये तो हर रोज की बात है ऐसे लोग भी मेरे आसपास है जिनके दिलों में जहर और जुबान में मिठास है बेशक सब की इज़त करो लेकिन खुद को कभी जलिल मत होने देना दुष्ट अपनी दुष्टता सर्प अपना वीश, सीह, रक्तपात जिस प्रकार नहीं छोड़ता उसी प्रकार उदार आदमी अपनी उदारता कभी नहीं छोड़ता उदारता एक इश्वरी ये गून है यह बहुत ही कम व्यक्तियों में पाया जाता है दूसरों के साथ वैसी ही उदारता रखो जैसी तुम इश्वर से अपने लिए चाहते हो आभारी हु मैं उनका जिन्होंने मेरी निंदा करके मुझे साउधान बनाया केवल अपने लिए मांगने वाला भिकारी कहलाता है किन्तु सबके लिए मांगने वाला साधू कहलाता है यदि आप चाहते हैं कि लोगों का रुदय आपके प्रती उदार हो तो सबसे पहले अपने रुदय को उदार बनाईए क्योंकि जो आप देते हैं वही आपको वापस मिलता है जो भलाई करने का सदा प्रेतन करता है वह मनुष्य और परमेश्वर दोनों की कृपा प्राप्त करता है पर जो बुराई की तलाश में रहता है उसको बुराई ही मिलती है किसी के दूर जाने से उतनी तकलीफ नहीं होती है जितनी तकलीफ तब होती है जब पास होकर भी दूरिया बना ले वक्त और अपने लोग जब दोनों एक साथ चोट करते है तो इंसान अंदर से पत्थर बन जाता है जिन्दगी हमें बहुत सी चीजे मुफ्त में देती है मगर इनकी कीमत का पता हमें तब चलता है जब ये कहीं खो जाती है तूटे होए सपने और छुटे होए अपने जिन्दगी में बार बार नहीं मिलते है इसलिए इनकी कद्र करे जो आप पर आखे मून्द करके विश्वास करता हो ऐसे लोगों को कभी धूका न दे क्योंकि ऐसे लोग किस्मत वालों को ही मिलते है जब हम बच्चे थे तब अधूरे एहसास, तूटे सपने, अधूरे होमवर्क और तूटे खिलोने सब अच्छे लगते थे सफल होने की तमन्ना मेरी भी है, पर गलत रास्तों से होकर जाऊं इतनी जल्दी भी मुझे नहीं है दुख से पता नहीं क्यों लोग डरते हैं, जबकि हमारे जीवन का प्रारंबही रोने से हुआ है मित्रता खास लोगों से नहीं होती, जिन से हो जाती है, वही लोग खास बन जाते है एहसास बदल जाता है वक्त के साथ और पता भी नहीं चलता है, क्योंकि महबबत और नफरत एक ही दिल से होती है कभी किसी का दिल नहीं तोड़ना चाहिए क्योंकि दिल तूटने पर इंसान तूट जाता है या दिल पत्थर हो जाता है रिष्टा दिल से होना चाहिए शब्दों से नहीं जो व्यक्ति खुद और खुद के सपनों के बारे में नहीं सोचता वो सोचता ही नहीं है यदि आपके मन में संतोश नहीं है तो दुनिया की कोई चीज आपको खुश नहीं कर सकती आप वैसा इंसान बने जिस तरह के इंसान को आप पसंद करते है दुआ कबूल न हो तो लोग भगवान भी वदल देते है